इस लेक्चर के अंदर आज हम जिस चीज़ को पढ़ने वाले हैं वो है surrogate endpoint. Surrogate endpoints क्या होते हैं और इनमें कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो क्लिनिकल ट्रायल्स के अंदर या डेटा को मेजर करने के अंदर देखी जाती हैं। आपको पता है कि पिछले कई दिनों से हम statistics को पढ़ रहे हैं और उनमें हमने ये देखा है कि डेटा मेजर करना क्यों ज़रूरी है, डेटा को लेबल करना क्यों ज़रूरी है और डेटा को अंडरस्टैंड करने के लिए हमें क्यों इनको नंबर्स के अंदर या क्वांटिटीज़ के अंदर या क्वालिटीज़ के अंदर या कैटेगोरिकल डेटा के अंदर या स्ट्रक्चर बनाना ज़रूरी है। अब डेटा को मेजर करने की टेक्निक्स के अंदर एक सरोगेट एंड पॉइंट टेक्निक आती है जिसको हम देखते हैं, और ये सिर्फ मेडिकल साइंस के अंदर ही नहीं, there are many other sciences जिसके अंदर ये सरोगेट Endpoints की टेक्निक्स जो हैं वो यूटिलाइज़ की जाती हैं। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जब आप इस लेक्चर को देखें तो प्लीज़ साथ-साथ नोट्स ज़रूर बनाइएगा, it will help you a lot. मैं स्क्रीन आपके सामने लेके आता हूँ, मेरी स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही होगी। हम देखते हैं कि सरोगेट Endpoints क्या होते हैं। ठीक है, हम क्या करते हैं, अगर आप यहाँ पे स्क्रीन पे देखें, S U double R O G A T E, surrogate endpoints, ऐसे पॉइंट्स जिनको आप इसलिए मेजर करते हैं क्योंकि जो फाइनल चीज़ है वो आप मेजर नहीं कर सकते। Final can not be easily measured, यानी कि जो फाइनल आपका एम है आप उसे मेजर नहीं कर सकते, लेकिन आप क्या करते हैं उससे पहले सरोगेट Endpoints या surrogate Endpoints जो है उन्हें बना लेते हैं। ठीक है, प्रोनाउंसिएशन मैटर करती है जब आप डिफरेंट किस्म की चीज़ों के ऊपर इनको अप्लाई करते हैं, but for now we will just look into it कि ये होते क्या हैं। अब इसको हम क्या बोलते हैं, अगर इसको डिफाइन किया जाए तो surrogate endpoint is a substitute measure for clinical endpoints, यानी कि a substitute, substitute, sorry, substitute measure for a clinical endpoint. मिसाल के तौर पे आपको मिसाल देने लगा हूं, आपने मेजर करना है कि हार्ट अटैक, हार्ट अटैक जो है इसके लिए आपने अपनी कोई ट्रीटमेंट मेजर करनी है। से फॉर एग्जांपल ये एक मेरे पास गोली है, इसको खाने से हार्ट अटैक कम होता है, ठीक है, इसको खाने से आपका जो हार्ट अटैक के चांसेस हैं वो कम हो जाते हैं। सो व्हाट यू डू, आप क्या करते हैं, आप बेसिकली सरोगेट Endpoints इसके जो है वो बना लेते हैं, बजाय इसके कि आप गोली खिला के बाद में बंदे का तब तक वेट करें जब तक उसको बेचारे को हार्ट अटैक नहीं हो जाता, उसकी बजाय हम डिफरेंट किस्म के Endpoints जो हैं वो बनाते हैं और उन डिफरेंट किस्म के Endpoints के अंदर आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को जो है वो मेजर भी करते हैं। अब उन चीज़ों के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें आ जाती हैं, आपको एक मैं मिसाल देता हूँ surrogate endpoints की, एक और मिसाल आपको मैं देता हूँ कि आप देखें कि हार्ट अटैक की मेन रीज़न क्या होती है। इंसान का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है या इंसान का कोलेस्ट्रॉल लेवल हाई हो जाता है या there are many other things. तो हार्ट अटैक जो है ये फाइनल एंड पॉइंट है, और अगर आप तब तक वेट करेंगे जब तक अल्लाह ना करे बंदे को हार्ट अटैक नहीं हो जाता, आपकी स्टडी भी ज़ाया होगी, सेकेंडली ये आपका खर्चा भी ज़्यादा होगा और एथिकली भी एक बात ठीक नहीं है, ठीक है। इसीलिए आप क्या करते हैं, आप ये देखते हैं कि इस गोली को खाने से ब्लड प्रेशर इसका डाउन हुआ या नहीं, कोलेस्ट्रॉल लेवल कम हुआ या नहीं। सो जो ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल लेवल किस्म की जो चीज़ें हैं, मेजर्स हैं, वो एट द एंड रिलेट कर रही हैं आपके हार्ट अटैक के साथ, ठीक है। सो आप ये वाली चीज़ों को मेजर करेंगे जो ब्लड प्रेशर है, कोलेस्ट्रॉल लेवल है, सम अदर थिंग्स, लेकिन आप एट द एंड क्या करेंगे, उसको रिलेट करेंगे हार्ट अटैक के साथ। इसकी एक और मिसाल देता हूँ। जो लोग कैंसर स्टडीज़ कर रहे होते हैं, कैंसर के ऊपर स्टडी कर रहे होते हैं, वो बेचारे ये नहीं देखते कि कैंसर की इस दवाई से मोर्टेलिटी रेट कितना ज़्यादा हो रहा है या कितना कम हो रहा है। वो स्टार्ट जिस जगह से करते हैं कि आपने ये दवाई दी किसी बंदे को, मेडिसिन दी या कीमोथेरापी थेराप्यूटिक जो ट्रीटमेंट्स है वो आपने की या रेडिएशन की जो ट्रीटमेंट की, उसके बाद उसका जो कैंसर का एंड पॉइंट मॉर्टल हो जाना, बंदे का मर जाना नहीं होता, बल्कि उससे पहले जो पॉइंट्स आते हैं कि कैंसर का जो वो सेल था वो छोटा हुआ है, श्रिंक हुआ है या नहीं हुआ, क्या वो सेल जो है वो डिजॉल्व हो रहा है या नहीं हो रहा, जो ख़राब हो गया था कैंसरस सेल। सो इस तरह आप मेडिकल साइंस के अंदर सरोगेट पॉइंट्स जो हैं उनको रखते हैं। इसके अलावा और भी सरोगेट पॉइंट्स होते हैं, और सरोगेट पॉइंट्स इस वजह से बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि दुनिया के अंदर जब भी आप सरोगेट पॉइंट्स की बात करते हैं, एथिकली इन चीज़ों को कंसीडर किया जाता है कि बजाय इसके कि आप किसी के मरने का इंतज़ार करें, आप उससे पहले चीज़ों को मेजर करते हैं। इसकी मिसाल मैं एक और देता हूँ। कोविड नाइन्टीन आया था, कोविड नाइन्टीन का मोर्टेलिटी रेट, जो मोर्टेलिटी रेट था, जिस जहाँ मरने का जो चांसेस, यानी कि कितने केसेस आए और कितने लोग जो है वो इंतकाल कर गए ड्यू टू कोविड नाइन्टीन, वो बाद की चीज़ थी। लेकिन उससे पहले शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, ठीक है, फिर आपको खांसी आती थी, फिर आपको सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही थी, आप चल नहीं सकते थे, आपको बुखार बहुत ज़्यादा हो जाता था। So these kinds of surrogate end points you can decide in clinical trial. और जब वैक्सीन बनी, वैक्सीन ने स्टार्ट ही नहीं ये कर दिया कि कोविड नाइन्टीन वाले बंदों को वैक्सीन लगानी है या जो जिनको नहीं कोविड नाइन्टीन उनको हम वैक्सीन लगाते हैं तो उन पर क्या फ़र्क पड़ता है। सो वो मरने का वेट नहीं कर रहे उनका, उनका ये वेट कर रहे हैं कि अगर वैक्सीनेटेड बंदा कोई इन्फेक्ट होता है कोविड नाइन्टीन से तो उसको कौन कौन से सिम्टम्स जो हैं वो आ रहे हैं। और वो ये देख रहे थे कि एक दफ़ा वैक्सीन लगाने से क्या हुआ, दो दफ़ा लगाने से क्या हुआ, तीन दफ़ा लगाने से क्या हुआ। So usually people got vaccinated for two times और ऑल्सो ऑन सम अदर प्लेसेस उनको तीन तीन दफ़ा भी वैक्सीनेटेड किया गया। तो सरोगेट एंड पॉइंट्स इस वजह से, इस वजह से हमारे लिए।
बहुत ज़रूरी होते हैं। रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल के अंदर अगर देखा जाए, जो भी हमारे पास डिफरेंट किस्म की चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल आप ब्लड प्रेशर को लो कर रहे हैं, लेकिन ऑन द अदर साइड आप ये देख रहे हैं कि हार्ट अटैक क्या है। इसी तरीके से और भी चीज़ें हैं। एक सिंपल वर्ड के अंदर आपको बताता हूँ कि केक आपके सामने पड़ा है, ठीक है, केक सामने पड़ा है, आप उसकी बनावट किस तरीके से वो नज़र आ रहा है और उसकी स्मेल की बेस पे अगर उसके टेस्ट का अंदाज़ा लगा लें तो उसको बोलते हैं सरोगेट एंड पॉइंट। यानी कि आपने केक खाया नहीं है, लेकिन देख के और बाकी चीज़ों को मेजर करके आप कह सकते हैं कि यार डिलीशियस होगा, ठीक है। इसी तरीके से इटालियन डिफरेंट डिशेज़ हैं, उनका नाम ही लो तो मुंह में पानी आ जाता है, ठीक है, अगर आपने सही वाली खाई हो। क्यों? क्योंकि वो सरोगेट एंड पॉइंट है, हमारे दिमाग में बैठा हुआ है कि यार ये डिलीशियस होगी जब इटालियन कुजीन का नाम आ जाता है। So these are few things जो हम देखते हैं, ठीक है। फिर हमारे पास सरोगेट Endpoints क्यों हैंडी हैं, उसकी रीज़न क्या है, उसकी मेन रीज़न मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ कि जो मेन रीज़न है ना surrogate endpoints की, वो है जनाबे वाला आपके पास पहली चीज़ जो है surrogate endpoints की जो मेन रीज़न के अंदर आती है, दैट इज़ कि आपका जो रिसर्च है वो बहुत शॉर्ट हैंडी हो जाती है। यानी कि बजाय इसके कि पूरी ज़िंदगी एक बंदे के मोनिटर करें, आप शॉर्ट हैंडेड यानी कि क्विक रिजल्ट्स आपके पास आ जाते हैं। आप आज दवाई दे के तीन घंटे बाद ब्लड प्रेशर भी देख सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद एथिकल रीजंस भी हैं इसकी कि एथिक्स के अंदर एफडीए या डिफरेंट किस्म की जो अथॉरिटीज़ हैं इंटरनेशनल लेवल पे, वो इस चीज़ को मेंटेन करती हैं कि किस डिजीज़ के कौन से सरोगेट Endpoints हैं। फिर ये also can help you to save money, यानी कि अगर आप छोटे छोटे पॉइंट्स रखेंगे, for example blood pressure measure करने का एक रुपया भी नहीं लगता। ऑन दी अदर साइड अगर आप किसी और लेवल को मेजर करते हैं, कोलेस्ट्रॉल लेवल को मेजर करते हैं या हार्ट अटैक के चांसेस को मेजर करते हैं, हार्ट बीट के लिए ईसीजी करवाते हैं, उसके खर्चे होते हैं। सो इसी तरीके से surrogate endpoints आपके रिसोर्सेज भी सेव करते हैं। एंड एक इसका मसला ये है कि surrogate endpoints जब लोग डिसाइड करते हैं ना कि किस बेस पे surrogate एंड पॉइंट बनाना, उनको सबसे बड़ा मसला ये आता है कि एक्यूरेसी कभी कभार ठीक नहीं होती। अगर आपका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है, आप किसी फील्ड में मंझे हुए नहीं हैं, तो एक्यूरेसी पे मसला आता है। सेकेंडली, दुनिया के अंदर देयर आर रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ जो मेडिकल साइंस के अंदर, ख़ासतौर पे मेडिकल इंफॉर्मेटिक्स के अंदर जब कभी भी आपके पास डेटा आएगा, फॉर एग्जांपल कोविड नाइन्टीन का डेटा है, अगर उस डेटा को आप देखते हैं तो दुनिया में surrogate endpoints कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाती है। For example World Health Organization surrogate endpoints आपको बता देगी कि ये एंड पॉइंट्स हैं, अगर आपकी वैक्सीन इन पे इफेक्टिव बैठती है इसका मतलब है आपकी वैक्सीन ठीक चल रही है अगेंस्ट कोविड नाइन्टीन। सो सिंपली मैं इसको ये बोलूँगा कि अगर ज़िंदगी में आपसे कोई पूछे कि सरोगेट एंड पॉइंट क्या है, ठीक है, सो आप उन्हें कह सकते हैं कि ये एक अंडर स्टडी, या जैसे आप कह सकते हैं कि स्टेज पे एक बहुत बड़ा थिएटर चल रहा है, अगर कोई बड़ा एक्टर आया हो तो आप कह सकते हैं कि ये कमाल का थिएटर होने वाला है, ठीक है। सो आप प्रीजम्प कर लें फाइनल डिसीजन से पहले पहले कि ये पॉसिबल है based on some specific surrogate end points. तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि surrogate endpoints क्या होते हैं। इनकी डिफरेंट प्रोनाउंसिएशंस भी हैं, अगर आप डिफरेंट कंट्रीज में जाएंगे तो इनको डिफरेंट तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है। स्पेलिंग मैंने आपको बता दी है, it's your task to know कि ये किस तरीके से आप इनको देख सकते हैं। ठीक है जी।